दोस्तो आज आज आपको इस वीडियो में सरीर से जुरे रोचक फैक्ट के बारे में जानने को मिलेगा और कुछ ऐसे नॉलेज भी है जो आपने कभी शायद ही सुना होगा और कुछ ऐसे सवालों के जवाब भी है जो आपको हैरान कर देगा तो इन सभी चीजों के बारे में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें और फालतू नहीं काम का नोलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तो हम सब तो जानते हैं कि सभी इनसानों में डियने पाए जाता है लेकिन क्या ये जानबरों में भी पाए जाता है तो इसका जबाब होगा हाँ पास्तव में पृत्वी पर जितना भी जीव जन्तू और पेर पौधे पाए जाते हैं उन सभी में डियने महजूद होता है उधारन के लिए बंदर और चिंपेंजी आप ले सकते हैं जिनका डियने 99% इंसानों को डियने से मिलता है पैक्ट नमबर टू दोस्तों जब डियने की बात कर ही रहे हैं तो मैं आपको बता दो कि केले और इंसान का डियने 50 से 60% मैच करता है जी ये बिल्कुल हैरान करदेने बाते हैं लेकिन सही है कि केले और इनसान का DNA जैनेटिक तोर पर काफी मिलता जुलता है लेकिन ऐसा कैसे तो इसका जवाब हुआ कि केले और इनसान दोनों यूकेलियो टस नामक जीवों के एक समूँ से संबंध रखता है और क्योंकि केले और इनसान दोनों में इस परकार के सेल्स और निकलेस पाये जाते हैं जिससे दोनों का DNA मिलता जुलता है दोस्तो हमारे पेट में मौझूद छोटी आथ के लंबाई 20 फीट यानि 6 मीटर होती है परन्तु आपको पता है कि हमारे पूरी शरीर में बलड बैसल यानि नसे की कितनी लंबाई होती है उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि एक बैसक इंसान के शरीर में खुन की औसक मातरा 5 लीटर होती है और ब्लेड वैसल्स की लंबाई 60,000 मील यानी 96,560 किलो मीटर तक की होती है पैक्ट नमबर पूर दोस्तों हमारी आखे हमारे शरीर का महतपुर्ण अंगह ये तो समझ आता है लेकिन हमारे आखों के ऊपर ये जो आइबरो होते हैं आखिर क्यों होते हैं और इनका काम क्या हो मेटार है तो दोस्तो हमारी आइबरोтор 12 में पानी की बूंदे को आखों मेरे जाने से लोकती है और म के मोर्चम में सिर से तपकने वाले पसीने को आखों मेरे से बचाती है फैक्ट नमर फाइव दोस्तों ये तो हम सब जानते हैं कि सभी लोगों का ब्लेट टाइप एक जैसे नहीं होता है आखर इसमें ऐसा क्या होता है जो इसे अलग बनाता है तो हमारे सरीर में एक एंटीजन नाम का बिटामिन होता है जो खून के साथ मिलकर अलग-अलग है कि हमारा दिमाग किसी भी तरह के मैसेज को समझने के लिए इलेक्टिकल सिग्नल्स का उप्योग करता है लेकिन आपको यह जानकर है राने हो इतना इलेक्रिसिटी पैदा करता है कि इससे एक दिम बलब जलाया जा सकता है प्लेक्ट नमर शेवन दोस्तों नाखून बैक् के अन्य हिस्सों को बनाता है लेकिन इसमें थोड़ी मात्रा में पानी और लिपीड भी होते हैं जो उन्हें लचीला बनाए रखने में मदद करते हैं दोस्तों हमारे जो नमबर यानि संख्या एक से दस तक है वह दस उंगलियों से प्रेडित होकर हमारे प्रुबजर दोर करते हैं